तो मेरी जन बरमास मूभी तो देखी लिया होगा अप लोगोंने और विशली देखा ही होगा तबी तुँ ये वीडियो देखने आए हों तो इस मूभी ने जाते जाते अपने पीछे काफी सारे सवाल छोड़े हैं जो हमें सोचने पर मुझबूर और रहा है क्या आगे क्या पहले बात करते हैं शुरुआत से, तो मोहन भरगाव यानि साहरू खान और अनिसेटी यानि नगरजुन, ये दोनों का important role अभी भी है, क्योंकि इन ही दो लोगों के पास बर्मास का एक एक हिस्सा था, सोचने वाली बात ये है कि आखिर इन दोनों के ही बर्मास के दो हिस्से को रखने के लिए कि हो दिया गया, जबकि पता है कि बर्मास कितना सकती साली है, कुछ तो कारण होगा जो इन दोनों पर भरोसा करके ये जिम्मेदारी दिया गया था, तो हो सकता है हमें नेक्स पार्ट में इसके बारे में जानने को मिलेगा, इस वज़े से साहरू खान औ तो आखिर आग में जल कर मरी के से, कुछ लोगों का थियोरी ये भी निकल के आ रहा है कि वो अभी भी जिन्दा है, बढ़ ये मुझे नहीं पता, लेकिन अगर अमरिता आग में सचमुच जल गई है, तो हो सकता है देवार अमरिता की लड़ाई के बीच में, देवने अमर जल अच्छ का खर रह ञाता, क्योंकि जब भी किसी का अच्छ चीनकर उसे बुराई के लिए यूज कर रहे थे तब ही उसका कलर चेंज हो जाता था, एक्जांपल के लिए जब वानर अरस्थ और नंदी अरस्थ को चीना गया तो रेट कलर में घुलों कर रहा था, लेकिन जब जुनून जल अस्त का यूज कर रही थी तब वो बुलू कलर में ही था तो मुझे ऐसे लगता है कि अमरीता की कोई मजबूरी थी जो उसे अपना जल अस्त को देना पड़ा पंचु भाई क्या फालतू के थियोरी लेके आते हो ऐसा होगा क्या तो अब बात करते हैं उस क अस्त को देखा है वस अस्त वही है जो एक लोकेट के मदद से किसी को भी अपने वस में कर सकते हैं लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह हाई कि इतने सारे अस्त होने के बावजूद एक पत्थर की मुरत में कैसे ट्रांस्फर्फ हो गया मैं भी मुझे यहां पर लगता है ब् बढ़िया था गुरूद आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताना और हाँ देव के रोल के लिए एक डियूमर ये भी है कि रनबिर सिंग देव का रोल पहले करेंगे पर अभी ये कंफर्म नहीं है तो जाते जाते हम भी अपना एक फैन थियोरी आप लोगों को बत और नहीं इसा अपने परिवार के बारे में बात करती है कुछ तो चल रहा है इस दुनिया में मेरा मतलब कुछ तो चल रहा है इसा के साथ कहीं इसा बर्मास के बार में पहले से तो नहीं जानती थी क्योंकि गुरूजी के पास जाने का जीर इसा ही करती है और जब पहली ब तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही बाकी अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर देना